Hello everybody, welcome to Quant Study. I am Mujasim Akhtar. GENERAL KNOWLEDGE with special reference to J and K के लिए जो ACCOUNTS ASSISTANT के लिए है थर्टी मार्क्स का, वो मैं आपको करवाऊंगा। और उसमें स्टार्टिंग में हम पॉपुलर नेम्स ऑफ पर्सनालिटीज़ पढ़ने वाले हैं, जिसमें हम एक्चुअली बाद में religious based, political based, geographical, sports के बेस पे, हिस्ट्री, साइंटिफिक डिस्कवरीज के बेस पे पढ़ने वाले हैं। तो आज हम सिर्फ कुछ स्पेशल पर्सनालिटीज़ पढ़ेंगे। तो हमारी जो पहली पर्सनालिटी है इसमें देख सकते हैं मीर वाइज़ मोहम्मद उमर फ़ारूक। अब मीर वाइज़ मोहम्मद उमर फ़ारूक जो हैं उनको KASHMIR में मीर वाइज़ भी कहा जाता है, और हाँ वो एक सेपरेटिस्ट लीडर भी हैं। मीर वाइज़ ऑफ KASHMIR उनको क्यों कहा जाता है? मीर का मतलब होता है चीफ और वाइज़ का मतलब होता है प्रीचर। ओके, उसके बाद वो चेयरमैन है अवामी एक्शन कमेटी के। फ़ारूक साहब 23 मार्च 1973 को पैदा हुए थे, और हाँ उनको one of the 500 most influential Muslims कहा जाता है by Royal Islamic Strategic Studies Centre जो कि जॉर्डन में है। तो क्वेश्चन इस तरह से हो सकता है कि उनको कहाँ से one of the 500 most influential Muslims का करार दिया गया है या खिताब दिया गया है, तो आपका आंसर होगा Royal Islamic Strategic Studies Centre. और ये भी पता होना चाहिए कि वो कहाँ पे है, तो कहाँ है वो? जॉर्डन में है। अच्छा, अब आपको पता लग गया कि अवामी एक्शन कमेटी के जो वो हैं वो चेयरमैन हैं और मीर वाइज़ हैं KASHMIR के। तो अब जो मोहम्मद उमर फ़ारूक हैं वो एक important religious as well as political role play करते हैं KASHMIR वैली में, और उनको एक एज अ स्पिरिचुअल लीडर ही देखा जाता है KASHMIR में। Next, Habba Khatoon. Habba Khatoon one of the one of the most important personalities of Jammu and Kashmir रही हैं एंड आज भी फेमस हैं। हब्बा खातून एक छोटे से गांव में पैदा हुई, पामपुर में, जो जो कि पुलवामा है, पुलवामा में है, JAMMU KASHMIR स्टेट में, जो कि आपको पता ही है। उनका जो रियल नेम था वो जून था पहले, जिसका मतलब ज, मतलब कश्मीरी में हम उसको मतलब मून को हम कश्मीरी में जून कहते हैं। अब अब उनके मतलब जो ट्रेडिशन था पुराना, उनको क्या कहा जाता था? जून, बिकॉज वो बहुत ब्यूटीफुल थी।
और बाद में जब उनकी शादी हुई यूसुफ शाह चाक से, यूसुफ शाह चाक कौन थे? वो बाद में क्या बने? वो चाक डायनेस्टी के रूलर थे, बने थे, ठीक है। तो जब उनकी शादी हो गई तो उनका नाम जो बन गया वो हब्बा खातून को लोग हब्बा खातून के नाम से बुलाने लग गए, ठीक है। तो वो एक बहुत, she was a great Kashmiri poet. कौन से ईयर की थी? सिक्सटीन सेंचुरी। कौन सी सेंचुरी? ये इंपॉर्टेंट हो सकता है, कौन सी सेंचुरी की थी? Sixteen century. एंड उनको नाइटिंगल ऑफ KASHMIR भी कहा जाता है। तो उन्होंने बहुत सारे सॉन्ग्स जो हैं कंपोज किए हुए हैं, लिखे हुए हैं एक्चुअली। तो जिनमें से ये दो जो हैं यहाँ पर आपको दिख रहे होंगे, मैं कर ठीक है, this is the first one and second is ژٕ कमिस सोन म्यानि। I am sorry यहाँ पर म्यानि, ओके, कमिस सोन म्यानि, M A I N U E, मतलब ऑब्जेक्टिव में आ सकता है, तो आपको ये दोनों जो है लिरिक्स याद रखनी है। ये जो है अभी भी बहुत ज़्यादा फेमस है KASHMIR में। आ, आपके एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन के लिए बताना चाहूँगा कि अगर आप सर्च करेंगे इंटर यहाँ यूट्यूब पे हरमुख बर्तल, तो ये ये वो वो सॉन्ग भी उन्हीं को डेडिकेट किया गया है, यूसुफ शाह चाक एंड हब्बा खातून। आपको ये भी याद रखना है कि यूसुफ शाह चाक कौन सी डायनेस्टी के थे, क्योंकि ये एक्स्ट्रा जो मैं दे रहा हूँ इट इज़ इम्पॉर्टेंट। नेक्स्ट बात करते हैं भाजो भाजान सोपुरी। अच्छा, भाजान सोपुरी भी one of the great personalities हैं। वो एक इंडियन इंस्ट्रूमेंट है और वो संतूर बजाते हैं। वो क्या होता है, एक कुछ स्ट्रिंग्स लगी हुई होती हैं। अगर आपको नहीं पता संतूर क्या होता है, वैसे आपको पता होगा, बट उसमें कुछ स्ट्रिंग्स लगी होती हैं और उसको बजाया जाता है। वो ही जो है बाजान सोपुरी सोपुरी बजा बजाया करते हैं। तो वो सोपुर से हैं, KASHMIR वैली से, और वो सूफियाना घराना ऑफ इंडियन क्लासिकल म्यूज़िक से बिलोंग करते हैं। तो आपको क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि वो कौन सी आ, मतलब बाजान सोपुरी जो हैं वो कौन से म्यूज़िक से बिलोंग करते हैं, तो सूफियाना घराना ऑफ इंडियन क्लासिकल म्यूज़िक। और उनकी फैमिली ने जो है सिक्स जनरेशन्स तक संतूर बजाया हुआ है। उनकी जो पहली पब्लिक परफॉर्मेंस थी वो कहाँ पे ऑर्गेनाइज की गई? प्रयाग संगीत समिति ने उन, उसको ऑर्गेनाइज किया और कहाँ पे किया? University of Allahabad. When he was just ten years old सिर्फ़ टेन ईयर्स ओल्ड थे और ये मतलब उनको, उनका जो पहला पब्लिक परफॉर्मेंस था वो हुआ था। ओके अच्छा उनके जो सन अभय रुस्तुम सोपुरी हैं, वो भी एक संतूर प्लेयर हैं। दोनों ने जो है बहुत सारी परफॉर्मेंस परफॉर्मेंसेस दी हुई हैं साथ में। नेक्स्ट बात करते हैं मुश्ताक काक के बारे में। वो एक इंडियन एक्टर भी हैं और एक डायरेक्टर भी हैं। उनके पेरेंट्स जो हैं डिफरेंट पार्ट्स ऑफ़ इंडिया से हैं। मतलब डिफरेंट पार्ट्स कह सकते हैं या फिर आप JAMMU KASHMIR के पार्ट्स भी कह सकते हैं। अब यहाँ पर इनने डिफरेंट पार्ट्स ऑफ़ इंडिया दिया हुआ है। तो उनके जो फादर हैं, मुश्ताक काक के जो फादर हैं, वो काक कास्ट के हैं और कहाँ से हैं? KASHMIR से। और उनकी जो मदर हैं, वो एक डोगरा है। अच्छा पहले वो जो थे, वो श्री राम सेंटर न्यू दिल्ली से मैं मतलब उसके साथ एसोसिएटेड थे। कौन, किसके साथ? श्री राम सेंटर न्यू दिल्ली। और किस तरह का काम करते थे? वो एज एन आर्टिस्टिक डायरेक्टर काम करते थे। अच्छा उनको बहुत सारे जो मतलब उनको बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड मिला है अंधा युग में मल्लिका और प्रतिबिंब, ठीक है? इन शोज़ के लिए उनको क्या मिला है? अवार्ड्स मिले हैं बेस्ट डायरेक्टर के अवार्ड्स मतलब उनने जो ये पब्लिश किए हुए हैं, इनके लिए बेस्ट डायरेक्टर के अवार्ड्स मिले हैं। अच्छा उनके जो जितने भी प्लेज हुए उनमें से महाब्राह्मण और अल्लादाद जो थे वो बेस्ट प्लेज माने गए थे in the years 1999 and 2000 respectively ठीक है? अच्छा नेक्स्ट हमारे पास परवेज़ गुलाम रसूल जरगर। परवेज़ गुलाम रसूल जरगर जो हैं, वो एक इंडियन क्रिकेटर हैं और बहुत ही मतलब हमारे JAMMU KASHMIR में बहुत ज़्यादा फ़ेमस क्रिकेटर हैं और वो पैदा हुए थे थर्टीन फरवरी 1989 को, जो कि ऑलराउंडर खेलते हैं JAMMU KASHMIR के लिए। और वो एक राइट हैंडेड बैट्समैन है। क्वेश्चन ये भी बन सकता है कि वो राइट हैंडेड है या लेफ़्ट हैंडेड है तो वो राइट हैंडेड बैट्समैन है और ऑफ़ ब्रेक बॉलर हैं। रसूल जो है वो कैप्टन है JAMMU KASHMIR टीम के और इंडिया के ए टीम के रेगुलर मेंबर रहे हैं। ओके, तो Rasool was the first cricketer from Jammu and Kashmir to have played in IPL वो पहले इंसान थे JAMMU एंड KASHMIR से पहले क्रिकेटर थे जिन्होंने आईपीएल में खेला था। तो ओके, उसके बाद क्या, he got his call up for the national team also in 2013 for the Zimbabwe tour. Okay, तो रसूल ने जो है फाइनली एक time पे रिप्रेजेंट किया, किसके अगेंस्ट किया? बांग्लादेश को, मतलब जिस दिन जून 15 था 2014 में, और ये कहाँ पे मैच हुआ था? मीरपुर में, ये आपको याद रखना है। अच्छा, रसूल कहाँ से बिलोंग करते हैं? बिजबेहरा, बिजबेहरा से बिलोंग करते हैं, जो कि अनंतनाग डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है KASHMIR के। ये चीज़ें आपको याद रखनी है। नेक्स्ट बात करते हैं, हमारे पास पर्सनैलिटी जो है प्रेमनाथ डोगरा। अच्छा, प्रेमनाथ डोगरा भी बहुत इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी है, जो कि JAMMU KASHMIR के लीडर रहे हैं और उनने मतलब स्टेट की इंटीग्रेशन के लिए बहुत ज़्यादा काम किया है। उन्होंने प्रजा परिषद पार्टी 1947 में बालराज माधोक के साथ बनाई, और जो कि अपोज करते थे किसकी पार्टी को? शेख अब्दुल्ला की जो भी पॉलिसीज़ बनाई हुई थी उनको अपोज करती थी प्रजा परिषद पार्टी। ये क्वेश्चन हो सकता है कि which party oppose the policies of Sheikh Abdullah, तो you can answer Praja Parishad party. Okay, Premnath Dogra जो है उनको पॉपुलरली क्या कहा जाता है JAMMU में? पंडित जी, जो कि एक ब्राह्मण फैमिली से बिलोंग करते हैं और उनको उपाधि ऑफ डोगरा भी दिया गया है। वो 24 अक्टूबर 1884 स्मेलपुर में पैदा हुए JAMMU में, और उनकी डेथ जो है ट्वेंटियथ मार्च 1972 को ही हुई, और कहाँ पे हुई? JAMMU में ही हुई। ओके ओके, अभी जो हमारे पास पर्सनालिटी वो है वो है हमारे पास सेवन्थ इस सीरीज़ में, जिनका नाम है मेहर चंद महाजन। एंड ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये third chief justice of Supreme Court of India रहे हैं और वो प्राइम मिनिस्टर भी रहे हैं JAMMU KASHMIR के। कौन से time में? महाराजा हरि सिंह का जब time चल रहा था, दौर चल रहा था, उनके रेन में ये प्राइम मिनिस्टर रहे हैं JAMMU एंड KASHMIR के। उन्होंने बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है JAMMU एंड KASHMIR को जो है इंडिया में एक्सेस करने के लिए, ठीक है। और he was the Indian National Congress nominee also, Indian National Congress के नॉमिनी रहे हैं। रेड क्लिफ कमीशन के ऊपर, मतलब रेड क्लिफ कमीशन क्या होता है, वो इंटरनेशनल लाइन है, बाउंड्री है, जो डिफाइन करती थी किसको, इंडिया एंड पाकिस्तान की इंटरनेशनल बाउंड्री को।
अच्छा, उन्होंने ही जो है डिस्ट्रिक्ट लाहौर को जो है उन मतलब उनका ऑफर, उसका ऑफर जो है रिजेक्ट किया था और उसके बजाय उन्होंने कौन सी डिस्ट्रिक्ट को एनेक्स किया था? गुरदासपुर को इंडिया के लिए एनेक्स किया था। अच्छा, चीफ जस्टिस बनने से पहले उन्होंने आ, कुछ मतलब पहले ही जो जजेस रहे उनमें से एक को सर्व किया हुआ है। फ्री मतलब one of the first जजेस of the Supreme Court of free India, free India भी याद रख सकते हैं आप। नेक्स्ट बात करते हैं कुंदन लाल सहगाल। कुंदन लाल सहगाल जो थे वो इंडियन सिंगर थे और एक एक्टर थे। उनको ट्रूली जो कंसीडर किया जाता है the first superstar of the Hindi film industry. क्या? The first superstar of the Hindi film industry, जो कि उस time पे कहाँ पे होता था? कैलकाटा में। और उनका म्यूजिक जो है पुरान भगत के लिए वो उसने मतलब वो बहुत फेमस हुआ था ऑल ओवर इंडिया। और एज अ यंगस्टर ऐसा माना जाता है कि लता मंगेशकर जो थी वो मतलब उनको ऐसा मतलब माना जाता है कि she she wanted to marry K L Sehgal after seeing his performance in the Chandidas. Chandidas movie देखने के बाद वो चाहती थी कि लता मंगेशकर जो है वो चाहती थी, आ, ऐसा कहा जाता है, ऐसा माना जाता है, ऐसा मैं नहीं कह रहा हूँ कि आ, ऐसा बुक्स में कहा जाता है कि वो उनसे शादी करना चाहती थी। His acting career was redefined in 1935 with his drunken title character in Devdas. जब उन्होंने देवदास में 1935 में रोल प्ले किया था, जो कि डायरेक्ट की थी किसने? पीसी बारुआ ने, ठीक है। तो उन्होंने फिर से खुद के मतलब कैरेक्टर को, करियर को रीडिफाइन किया। और 15 इयर्स के करियर में सहगाल ने 36 फीचर फिल्म्स की हैं, 28 हिंदी में की हैं, 7 बंगाली में की है और एक तमिल में की है। अच्छा, he has rendered the creation of poets such as Ghalib, Zauq and Seemab, ठीक है। इन ये जो है गालिब, ज़ौक एंड सीमाब, इनके जो हैं उन्होंने मतलब दोबारा से उनको मतलब रिप्रेजेंट किया हुआ है स्क्रीन पे, तो जो कि बहुत ही अच्छी बात है। ओके, सो आज का लेक्चर यहीं पे मैं ख़त्म कर देता हूँ। तो मुझे उम्मीद है आप लोगों को समझ में आया होगा। कुछ क्वेश्चंस आपके सामने मैं रख रहा हूँ जिनके आंसर्स आपको देने हैं। कुछ आपको इसी, इसी मतलब टॉपिक से मिलेंगे जो हमने अभी पढ़ा, इसी से मिलेंगे, कुछ आपको खुद से ढूंढने होंगे।
क्वेश्चन नंबर वन आपके पास है, who was the mediator between India and Pakistan during Indus water treaty. ये जो है ये क्वेश्चन इससे नहीं है, तो आपको ये ढूंढना होगा, या फिर अगर आपको ऑलरेडी पता है तो आपको कमेंट्स में इसका आंसर देना होगा। क्वेश्चन नंबर टू है, Yusuf Shah who ruled Kashmir was from which dynasty? Yusuf Shah जिनने KASHMIR पे रूल किया है वो कौन सी डायनेस्टी के थे? Question number three, in which language Raja Tarangini was written? Raja Tarangini जो कि हिस्ट्री ऑफ KASHMIR जिसमें लिखी गई है वो कौन सी लैंग्वेज में लिखी गई थी? Question number four, who was the third chief justice of Jammu and Kashmir? तो आई होप आप लोगों को समझ में आया होगा। Thank you so much for watching this video. I will see you in the next video.